जय हिंद। देखिए, इससे पहले क्लास में हम आपको बताए थे कि Aircraft carrier क्या होता है, एम्फीबियन क्या होता है, corvette, Frigate, डिस्ट्रॉयर और ये Hovercraft क्या होता है, इस सब के बारे में हम अंतर समझा देते हैं। देखिए, ये विमान वाहक पोत है, ये नौसेना का सबसे बड़ा जहाज़ होता है। जिस देश के आगे लग जाता है उसकी हालत खराब हो जाती है। इसके ऊपर लड़ाकू जहाजें खड़ी होती हैं और एक रनवे होता है, इसमें जहाजें उतरती हैं और दुश्मन देश के ऊपर बम्बार्डमेंट कर पाती हैं। क्योंकि ये जहाजें जो लड़ाकू जहाजें होती हैं, साइज़ में छोटी होने की वजह से इनका फ्यूल कम होता है, इसलिए बहुत दूर नहीं जा सकती है। और ये विमान वाहक पोत इतना बड़ा होता है कि इसके लिए कोई लिमिट लिमिट ही नहीं है, दुनिया में कहीं पहुँच सकता है। और किसी भी देश से दो तीन सौ किलोमीटर दूर ये अपना लंगर गिरा लेता है और वहाँ से फिर ये टेक ऑफ़ कर जाती हैं सब, और फिर वापस आते हैं, फ्यूल भरते हैं, मिसाइल भरते हैं। वरना पता चला हम लोग को अगर किसी दुश्मन देश जैसे चाइना पे हमला करना है आप, तो जाके पता चला फ्यूल ही खत्म हो गया या फिर एमुनिशन खत्म हो गया, बम खत्म हो गया, तो वापस आते आते हालत खराब हो जाएगा। इसलिए ये चलता फिरता एक मिलिट्री बेस होता है, ये बहुत ज़रूरी होता है। और ये अकेले नहीं चलता है क्योंकि इतना भारी भरकम होता है, इसके साथ पूरा बैटल ग्रुप चलता है। Aircraft carrier हो गया, इसके साथ कुछ डिस्ट्रॉयर चलते हैं, इसके साथ साथ विध्वंसक जिसे बोलते हैं, रिफ्यूलिंग के लिए कुछ चलते रहते हैं सब, इनके पास हॉस्पिटल शिप होती है, लैंडिंग क्राफ्ट होते हैं। तो ये पूरा जब चलते हैं ना, इसे बैटल ग्रुप कहा जाता है। तो ये दूर की लड़ाई में काम आते हैं। अब जब हम दुश्मन देश के ऊपर उतरते हैं तो हमें लैंडिंग प्लेटफॉर्म की ज़रूरत होती है और कुछ एम्फीबियन एयरक्राफ्ट की ज़रूरत होती है जो पानी और ज़मीन दोनों पे चल सकते हैं। लैंडिंग एयरक्राफ्ट एक बड़े होलो खोखले शेप के होते हैं जिनके अंदर टैंक, ट्रक, सैनिक भर दिया जाता है और ये जहाज़ों को दुश्मन देश के पास ले आके लगा दिया जाता है और दुश्मन देश के पास लगा दिया जाता है। इसमें से हमारे सैनिक जो होते हैं इसके ऊपर निकल के हमला कर सकते हैं, इसलिए इसे हम लैंडिंग प्लेटफॉर्म के तौर पे। अगला जो होता है सुपर फास्ट के तौर पे यूज होता है Hovercraft. Hovercraft के नीचे एयर भरा होता है, ये बहुत तेज गति से आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर Hovercraft छोटे साइज के होते हैं, ये एंटी शिप पे हमला कर सकते हैं। किसी भी जगह पे अचानक पहुँचना है, तुरंत जल्दी से पहुँचना है, कंडीशन में Hovercraft का यूज ज़्यादा किया जाता है। अब मेन बैटल को समझते हैं, डिस्ट्रॉयर क्या होते हैं। विमान वाहक पोत जो Aircraft carrier होता है वो बहुत बड़े साइज का, के बाद अगर सबसे ज़्यादा किसी का यूज होता है तो डिस्ट्रॉयर का होता है, हिंदी में विध्वंसक कहते हैं। ये बहुत विशाल आकार का जहाज होता है, जैसे हमारा कोलकाता का क्लास का डिस्ट्रॉयर वगैरह, ये सब बहुत विशाल आकार के। इनमें हर तरह के हथियार होते हैं, पनडुब्बी को मारने के लिए, एयरक्राफ्ट को मारने के लिए, शिप मारने के लिए, सरफेस टू एयर हवाई जहाज को मारने के लिए, माइन स्वीपिंग, हर तरह के हथियारों से ये लैस होते हैं। इनका आकार बहुत बड़ा होता है, इस वजह से ये तुरंत टर्न नहीं ले पाते, इसीलिए इनका ही एक छोटा रूप बनाया गया। सेम यही चीज होकर थोड़ा छोटा रूप बनाया गया जिसे हम Frigate कहते हैं। Frigate कंपेरेटिवली डिस्ट्रॉयर के तुलना में थोड़ा छोटे होते हैं, जिस वजह से इनके पास हथियार कम आता है, मिसाइलें कम होती हैं, बट ये हल्के होने के कारण बड़ा तेज मूव कर लेते हैं, तुरंत अपना लोकेशन बदल देते हैं, जिस पर हमला करना थोड़ा मुश्किल। डिस्ट्रॉयर का ही छोटा रूप जो होता है वो Frigate होता है। डिस्ट्रॉयर दूर तक हमला करता है, Frigate कम दूरी तक मारता है, मीडियम रूट।
और सबसे छोटा आकार का जंगी जहाज़ होता है उसे कॉर्बेट कहते हैं। कॉर्बेट जो होते हैं बहुत छोटे आकार के होते हैं, बहुत दूर तक नहीं जा पाते, लेकिन बहुत तेज मैन्यूवरेबल होते हैं ये सब, बड़ी तेज घूम जाते हैं, सब छोटे छोटे साइज़ के ही होते हैं यहाँ पे। बेसिकली इन्हें मिसाइल लॉन्च करने के लिए ही यूज़ किया जाता है। छोटे होते हैं, कहीं जाके किसी जहाज़ को मार के चले, और इन्हें ना पकड़ना भी बड़ा मुश्किल, रडार में पकड़ाते हैं तो ऐसा लगता है मछली मारने वाला जहाज़ है, लेकिन बड़े घातक होते हैं। भारतीय नौसेना इसकी अहमियत को समझती थी। 1971 के युद्ध से पहले भारतीय नौसेना की तैयारी थी ऐसे ही कॉर्बेट्स को, जो मिसाइल कॉर्बेट जहाजें थे, इन्हें रसिया से प्राप्त करना। रसिया का एक जगह है व्लादिवोस्टक। ज्योग्राफी में आपको पढ़ाए थे, व्लादिवोस्टक से एक ट्रेन जाती है सेंट पीटर्सबर्ग तक, दुनिया की सबसे लंबी रेल मार्ग है, ट्रांस साइबेरियन कहते हैं। ट्रांस मतलब इस पार से उस पार, साइबेरिया, इधर का भाग साइबेरिया कहलाता है, ये वाला भाग यूरेशिया कहलाता है। खैर ये तो ज्योग्राफी का पार्ट हो गया। ये जगह है व्लादिवोस्टक। तो व्लादिवोस्टक में भारत ने उन्नीस सौ इकहत्तर के जंग के मद्देनजर रखते हुए यहाँ रसिया को ऑर्डर दिया कि कुछ मिसाइल कॉर्बेट बनाने के लिए। कॉर्बेट छोटे होते हैं, तो मिसाइल को लगाया गया, स्टिक मिसाइल्स थी, बहुत बेहतरीन निशाना लगाती थी एनालॉग। यहाँ ये ये बना दिया गया और यहाँ से इन कॉर्बेट को कोलकाता लाया गया। ये इतनी छोटी होती है कि अपने से नहीं आ सकती, फ्यूले खत्म हो जाता, इस जगह पेट्रोल भरना पड़ता है, इसलिए इन्हें दूसरी जहाज़ पे लाद के कोलकाता लाया गया। फिर कोलकाता से उतारा गया क्रेन की मदद से पानी में, और उसको रसरी से बाँध के, मोटका रस्सा रस्सा से बाँध के कलकत्ता लाया गया, कलकत्ता से मुंबई लाया गया। कहा गया कि यहाँ तुमको खड़ा रहना है क्योंकि उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान की कमर तोड़ना। क्या दिए, इकहत्तर का जंग भी चालू हो गया। पता चला कि ये आधी रास्ते जाएँगे तो इनका फ्यूल खत्म हो जाएगा। अब ये जाए कैसे जाए भैया, ये तो दूर तक जा ही नहीं सकती है। तब दिमाग लगाए, देखो बड़का जहाज़ लाया गया और कहा गया कि देखिए भैया बड़का जहाज़ जो रहेगा ना, ये बड़ा वाला जहाज़ इन लोग को खींचेगा, बड़ा वाला जहाज़ खींचेगा और यहाँ तक ले आके छोड़ देगा। सोचिए, खींच के टोचन करके लेके आ गया था इन जहाजों को, मुंबई से टोचन करके ले गए लोग यहाँ पर अरब सागर में और यहाँ छोड़ दिया गया। अब उसके बाद ये हमला करने के लिए तैयार हो गए। तीन जहाज़ जिन्हें ले गया गया था, आईएनएस वीर, देखिए इंडिया की जो भी जहाज़ रहेगी उस पर आईएनएस लगा रहता है, जिसका नाम मतलब, मतलब होता है Indian naval ship. INS Veer, INS Nirghat और आईएनएस निपट। इतने छोटे थे ना कि उतनी लंबी दूरी तय करते तो आधा इनका फ्यूल खत्म हो जाता, लौट के नहीं आ पाते। बाँध के लेके गए मुंबई बंदरगाह से इन्हें बाँध के ले गए लोग इन तीनों को और यहाँ पे ले आके खड़ा कर दिया, खड़ा कर दिया। अब दिक्कत यह है कि इतने छोटे थे, एयरफोर्स देख लेती पाकिस्तानी एयरफोर्स तब तो दिक्कतें हो जाता, बम गिरा देती इन लोग के ऊपर। इसलिए इनको रात में बाँध के ले गए। इनको रात में लेके गए लोग हम लोग चार दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर की रात को। रात में निर्घट को लेके गए लोग अरब सागर में बाँध के, इसने देख लिया पाकिस्तानी डिस्ट्रॉयर। सोचिए, फिर ये खुद था कॉर्बेट, निर्घट था कॉर्बेट सबसे छोटा होता है, और पाकिस्तान का डिस्ट्रॉयर बड़ा होता है। डिस्ट्रॉयर का नाम था खैबर। खैबर का खैरियत ले लिया निर्घट ने, खैबर का ऐसा खैरियत लिया, ऐसा खैरियत लिया, मारा दू को मिसाइल ले धड़ाधड़, ऐसा खैरियत लिया कि बेचारा वहीं डूब गया। का खैरियत लेने वाला खैबर डूब गया। बाप इतना छोटा जहाज़ जिसको टोचन करके ले गया गया, मार के डुबा दिया पाकिस्तान। पीएनएस पाकिस्तानी नेवल शिप का खैबर जहाज़ अब जमींदोज हो चुका। जमींदोज का मतलब ज़मीन के अंदर चला गया। पाकिस्तानी भाई भी देख रहे होंगे तो अच्छे से समझ में आज समझने में ऐसे भी जाने जाते हैं कि किसी को तकलीफ़ ना हो, चाहे कोई भी देश का हो, उसे तकलीफ़ नहीं होना चाहिए। खैर, आप जमींदोज उर्दू अल्फाज है, इसको अच्छे से समझते हो। आगे बढ़ते हैं। अभी तीन को गया था सब, इसको एक और को ठेल के ले गए यहाँ पर, उसका नाम था वीर, आईएनएस वीर। इसने देख लिया आईएनएस मुहाफिज को। अब मुहाफिज जो जहाज़ था बड़ा खतरनाक था, उस समय का माइन स्वीपर था, बड़ा एडवांस जहाज़ था मुहाफिज को। इसने भी मारा एक मिसाइल आईएनएस मुहाफिज, पीएनएस, आईएनएस नहीं जी, आईएनएस तो वीर के आगे लगेगा ना, इंडियन नेवल शिप, इसके आगे पीएनएस लगा था, पीएनएस मुहाफिज। मारा धाए से पीएनएस मुहाफिज भी डूब। खुदा हाफिज ए मुहाफिज, खुदा हाफिज, अब अलविदा, भी डूब गए। पीएनएस मुहाफिज क्या हो गया, डूब गया, पानी में डूब गया यहाँ पे। अब अगला नंबर था, अगला जो जहाज़ गया था तीन धक धकिया के ले गए थे, और खतरनाक था, इसका नाम था निपट, आईएनएस निपट। आईएनएस निपट को ना इसकी रडार में बड़ा सा जहाज़ दिखा, नाम था एमवी चैलेंजर, बड़का नाम था चैलेंजर। चला एमवी चैलेंजर जो है पाकिस्तान को मिसाइल गोला बारूद भर के अपने ले जा रहा था। लो मारो भारत को, अमेरिका उसको भर के दिया, इजराइल को दिया है भर के। भारत ने कहा भर के देगा, मारेगा हम लोग को। निपट ने कहा आओ हम तुमको निपटा देते हैं। तो आईएनएस निपट जो कॉर्बेट क्लास का जहाज़ इतना छोटा जो जा नहीं सकता था, मारा धड़ाम से मिसाइल चैलेंजर पे, एमवी चैलेंजर तहस नहस हो गए। अब बिना कुछ बचाए तीस सेकंड के अंदर जमीन दोज हो गए, पानी दोज हो गए, जमीन दोज नहीं जी, पानी दोज, पानी में चल बर्बाद हो गया, गोला बारूद भी तहस नहस हो गया। ये निपट, निपट शरीफ नहीं था, लौटने टाइम भी सोचा कि एगो को निपटा के आते। तो जब ये लौट रहा था, जब ये लौट रहा था वापस, तो इसे कहा कि लौटने टाइम ना कराची बंदरगाह पास एक ऑयल डिपो था, नाम था उसका किनारी, किनारे पे था किनारी ऑयल डिपो। सोचिए ये निपट नाम का जहाज़ इतना बदमाश था कि लौटने टाइम तीन दो मिसाइल मार दिया इस पे, किनारी ऑयल फ़ील्ड पे। अब मार धधक के लग गया किनारी ऑयल फ़ील्ड, पाकिस्तान में ऑयल शॉर्टेज हो गया, जा सबसे बड़ा ऑयल डिपो में उधिया गया।
अभी ऑयल शॉर्टेज तहस नहस हो गया किनारी ऑयल जहाज़ लौट के चल। समझ में आ रहा है कि नहीं आ गया? सोचिए, सबसे छोटे जहाज़ माने कॉर्बेट। इतनी क्षमता नहीं थी कि जा सके। ठेल के ले गए थे लोग, वहाँ जाके ये इतना तबाही मचा था, वहाँ इतना भयंकर तबाही। देखिए, हम आपको इस तरह से समझाएँ, थोड़ा ना, आज थोड़ा हम आपको ग्राफिक्स की मदद से समझाते हैं, एनिमेशन के माध्यम से इसी चीज़ को। आप बताइएगा कि आपको कौन सा मेथड सही लगता है, अभी जो ये वाला बताए हैं या ग्राफिक्स वाला, थोड़ा इसको आप समझाइएगा, हम दूसरे मेथड से इन्हीं तीनों हमलों को हम दोबारा समझाते हैं। देखिए, अब हम इसी चीज़ को एनिमेशन से समझते हैं, कैसे पाकिस्तान के तीनों जहाज़ों को एक छोटे से कॉर्बेट ने डुबा दिया है। ये रस्सी से बांधकर आगे की ओर ले जाया गया इसमें जो रस्सी से थे निर्घट, वीर और निपट, ये कॉर्बेट थे। आगे जाने के बाद स्ट्राइक संभालता है निर्घट, और निर्घट के रडार में जैसे खैबर आता है यहाँ से हमला कर देता है, खैबर के ऊपर यह हमला, और इसके हमले में खैबर डूब जाता है। इसके बाद अगला नंबर आता है वीर। वीर यहाँ से हमला करता है मुहाफिज पे, और मुहाफिज वहीं पर डूब जाता है। इसके बाद निपट, निपट ने चैलेंजर पे हमला किया, यहाँ चैलेंजर को भी डुबा दिया। निपट लौटने से पहले हमला कर देता है ऑयल फ़ील्ड, ऑयल फ़ील्ड पर हमला कर, और ये ऑयल फ़ील्ड को तबाह कर दिया। तबाह करने के बाद ये अपने बेस पर लौट कर चले आते, लौट के आ गए लोग अपने। देखिए, अब आपको हम दोनों दिखा दिए हैं, इमेज बैकग्राउंड के हिसाब से भी और एनिमेशन के हिसाब से भी। आप थोड़ा बताइएगा कि आपको इमेज वाला में ज़्यादा अच्छा से समझ में आ रहा है या फिर एनिमेशन वाले में अच्छा से समझ में आ रहा है। आप जैसा बोलिएगा उसी हिसाब से आगे कंटिन्यू करेंगे हम लोग। खैर, हम अपने टॉपिक पे आते हैं। कराची के इस किनारी ऑयल डिपो में इतना भीषण आग लगा था कि जब ये ब्लास्ट हुआ और जब निपट के सैनिकों ने अपने डेक पर आके इस आग की ज्वाला को देखा था, इस धधकते हुए आग को, तो उन्होंने कहा था कि इससे बड़ा हम लोग ने कभी दिवाली नहीं देखा। उन्होंने कहा कि सबसे बड़ा बोन फायर था। अंग्रेज सब ना कौड़ा जला के आग तापता है सब तो उसको बोन फायर बोलते हैं। अलाव, देहात में उसको अलाव बोला जाता है। कौड़ा जला के आदमी गाय भैंस के आगे रख देता है। अंग्रेज सब जितना ही पढ़ल लिखल है सब ना ज्यादा पढ़ ले, उसको बोन फायर बोलता है, बोन फायर। हमको लगा कि बहुत बढ़िया चीज होगा, बाद में समझ में आता कौड़ा जली ले। इतना भीषण आग लगा था और इसमें इतने टन फ्यूल थे कि कराची के इस ऑयल डिपो के ब्लास्ट के बाद कराची में ऑयल शॉर्टेज हो गया और उसकी नेवी की पूरी ऑयल डिमांड खत्म हो गई। और इस भीषण आग के वजह से सात दिन बाद इस आग पे काबू पाया गया था। सात दिन तक सूरज की किरणें नहीं नीचे आई थी, इतना प्रदूषण, इतना धुआँ धुआँ फैल गया था यहाँ पर। और इस, जबकि इसे कॉर्बेट से हमला किया गया था। इस हमले में भारतीय नौसेना के कॉर्बेट रात में हमला कर रहे थे और रात में हमला करने के बाद वजह से ये जल्दी पकड़ में नहीं आ रहे थे और पाकिस्तानी एयरफोर्स के जितने भी जहाज थे वो कोई नहीं आया इनसे लड़ने के लिए। तो इनको कोई टेंशन ही नहीं, दौड़ा दौड़ा मारे थे सब, इनको कोई मारने वाला भी नहीं था यहाँ पे। तो पाकिस्तानी वायुसेना अगर कुछ रिटेलिएट करती तो शायद भारतीय जो नौसेना है वो उतना खुलकर हमला नहीं कर पाते। लेकिन ये बेचारा काहे नहीं लड़ा लोग तुम लोग? लड़ना चाहिए तुम लोग को। अब नहीं लड़ा तो हम क्या करें यहाँ पे? देखिए, जब ये लड़ाई चल रही थी, निपट, निर्घट, वीर जब हमला कर रहे थे, तबातोड़ हमला कर रहे थे तो इन पूरे हमले को रसिया से बैठ के सैटेलाइट इमेज के माध्यम से देखा जा रहा था। और वहाँ के नौसेना प्रमुख थे एडमिरल गोशकोव। एडमिरल गोशा को देख के दंग रह गए कि भाई जिन जहाजों को बनाया ही नहीं गया था इतने दूर हमला करने के लिए, जो इतना खतरनाक थे ही नहीं, उनसे ये लोग कैसे रस्सी से बाँध कर, खींच कर ले जाके और उस तट पर हमला करके चले आए। तो इन्होंने कहा कि हम जाकर भारत के उन सैनिकों से मिलना चाहते हैं। तो ये भारत आए थे स्पेशली उन सैनिकों से मुलाकात करने के लिए, एडमिरल गोशा को। जब भी कोई नौसेना का प्रमुख आता है तो उन्हें हम लोग नौसेना की परंपरा के हिसाब से भोज पर आमंत्रित करते हैं और वो भोज नौसेना के बड़ी जहाजों पर दिया जाता है। हालाँकि ये कॉर्बेट पे ही उस आईएनएस वीर निर्भट पे ही जाना चाहते हैं, बट वो इतना छोटे थे कि इतने बड़े अधिकारी को भोज के लिए वहाँ आमंत्रित नहीं किया जा सकता था। तो एडमिरल गोशा को, को, को आईएनएस विक्रांत पर आमंत्रित किया गया भोज करने के लिए वहाँ पर। और आईएनएस विक्रांत उस समय इकहत्तर की लड़ाई का हीरो था। इस Aircraft carrier पर इन्हें लाया गया एडमिरल गोशा को, को। उस समय भारतीय नौसेना के प्रमुख थे S M Nanda, admiral S M Nanda. और एडमिरल एस एम नंदा से इन्होंने अनुरोध किया कि हमें उन लोगों से भी मुलाकात करनी है जो इस लड़ाई में कॉर्बेट चला रहे थे। वहाँ इन्होंने भोज किया और मुलाकात किया एस एम नंदा से वहाँ पर। एडमिरल गोशा को एक बहुत बेहतरीन नौसेना प्रमुख थे। जब ये रशियन नेवी से रिटायर हो गए तो इनके नाम पर विमान वाहक पोत बताया, बनाया गया। विमान वाहक पोत का नाम था गोशाकोव। इन्हीं के नाम पर बनाया गया था एडमिरल गोशाकोव के नाम। ये विमान वाहक पोत बनाया गया था यूएसएसआर, सोवियत संघ, Union of Union of Soviet Socialist Republican, Russia का पुराना नाम था। उन्नीस सौ इक्यानवे में रसिया पंद्रह भागों में टूट गया। इतना भीषण टूटा, अर्थव्यवस्था तहस नहस हो गई। एडमिरल गोशा को जो जहाज़ था बेसिकली हेलीकॉप्टर कैरियर था, ये हेलीकॉप्टर को ले जाने के लिए डिज़ाइन किया गया। और मिसाइल लॉन्चिंग ट्यूब्स थे सब यहाँ पर, जो हमला करने के लिए भी थे वहाँ पे पहले से वहाँ। तो एडमिरल गोशाको को खर्चा चलाना इतना टफ हो गया था कि रशियन गवर्नमेंट इसे अब सरवाइव नहीं कर पाई और ये वैसे ही पड़ा हुआ था। इंडियन नेवी की इस पे नज़र गई। इंडियन नेवी ने इसे सेकेंड हैंड खरीद लिया, एडमिरल गोशाको को सेकेंड हैंड खरीद लिया, लेकिन इंडियन नेवी को हेलीकॉप्टर कैरियर की ज़रूरत नहीं थी, उसे Aircraft carrier की ज़रूरत थी। इसे रिनोवेट करके हेलीकॉप्टर से हटाकर दोबारा इसी को हम लोगों ने Aircraft carrier में कन्वर्ट करा लिया और एडमिरल गोशा को हो गया आईएनएस विक्रमादित्य। तो आईएनएस विक्रमादित्य का पुराना नाम एडमिरल गोशा। इंटरनल सिक्योरिटी जब यूपीएससी मेंस में लिखने बैठिएगा, इंटरनल सिक्योरिटी या फिर डिफेंस वाले मैटर पे या फिर साइंस एंड टेक वाले में, इसकी विक्रांत के बारे में या नौसेना के स्थिति में आता है तो विक्रांत का पुराना, विक्रमादित्य का पुराना नाम एडमिरल गोशा को ज़रूर लिखिएगा वहाँ पर। ये इसका पुराना हिस्ट्री रहा है एडमिरल गोशाको का। सोचिए उस समय कितने बहादुर हमारे लोग थे वहाँ पर। उन्नीस सौ इकहत्तर में अमेरिका का साथ देने के, पाकिस्तान का साथ देने के लिए अमेरिका चला आया था। उस समय हमारे नौसेना को लीड कर रहे थे एस एम नंदा साहब, एडमिरल एस एम नंदा। हमारी थल सेना को लीड कर रहे थे सैन बहादुर, सैम हारमूजी, प्रेमजी जमशेदजी मानेकशॉ हमारे फ़ील्ड मार्शल साहब। वायुसेना को लीड कर रहे थे पीसी लाल। ये इतने बहादुर जंगबाज थे ये लोग, इन लोग को सैल्यूट, इन लोगों ने पाकिस्तान का इतिहास क्या भूगोल बदल डाला। और उस समय प्रधानमंत्री थी हमारी iron lady Indira Gandhi. Iron lady Indira Gandhi ने एस एम नंदा साहब को बुलाए और कहा कि अमेरिका ने तो अपना सातवां बेड़ा भेज रखा है, आप कैसे निपटिएगा उनसे? तो इन्होंने समझाया इंदिरा गांधी को कि अमेरिका केवल दबाव बनाने आया है, वो कभी लड़ाई में नहीं लड़ेगा। और हकीकत में भी यही है, अमेरिका डायरेक्ट लड़ाई में नहीं लड़ता है। अब देखिए, इजराइल और हमास की लड़ाई हो रही है तो अमेरिका अपना दो दो को Aircraft carrier भेज रखा है, इजराइल को कह रहा है मारो हमास को, मारो हमास को, बैकअप में खड़ा रहता है। यही किया था अमेरिका ने, पाकिस्तान अपना बेड़ा भेज दिया था, सातवां बेड़ा, पाकिस्तान को कह रहा था मारो भारत को, मारो भारत को, मारो अपने अब्बा को। अरे अब्बा से लड़ना आसान होता है क्या? अरे बाप बाप होता है। समझ में आ गया कि नहीं? इन्होंने कहा कि देखिए अमेरिका वाला हमला नहीं करेगा, आएगा भले यहाँ पे, तो हम उसको अपनी जहाज़ पे चाय पीने के लिए आमंत्रित करेंगे। इंदिरा गांधी ने कहा चाय ना ना चाय ना ना, अंग्रेज़ सब कॉफ़ी पिएगा सब कॉफ़ी। कहा ठीक ठीक ठीक, कॉफ़ी पिला देंगे, आओ हमारी जहाज़ पे थोड़ा कॉफ़ी पिलाते हैं। इतने बहादुर थे हम लोग। आयरन लेडी को नाम याद रखा जाता है क्योंकि बहुत बड़ी लड़ाई थी यहाँ पर। और उस समय के प्रधान अमेरिकी राष्ट्रपति थे निक्सन, दबाव बना रहे थे कि भारत को वापस आ जाना चाहिए। अपना विमान वाहक पोत भेजे थे भारत पर हमला करने के लिए, सातवां बेड़ा भेज रखा था। रसिया ने भी भेज दिया अपना चालीसवां बेड़ा। और सबसे बहादुरी से हमारी सेना जो अंदर घुस गई थी सैम बहादुर के नेतृत्व में, इन तीनों सेना प्रमुख ने जो बेहतरीन काम किया था, जिसकी सराहना जितनी की कम की जाए उतनी कम है। ऐसे बहादुर योद्धा हमारे देश में हुए तो छोटे से कॉर्बेट जहाज़ की मदद से दुनिया को दिखा दिए कि हथियार चाहे जितना भी छोटा क्यों ना हो, चलाने वाले का अगर कलेजा है ना तो पूरी दुनिया को झुकाया जा सकता है। तो I hope आप इसको समझ गए होंगे। Aircraft carrier, hovercraft, destroyer, frigate, corvette. Corvette तो सबसे छोटे होते हैं, एम्फीबियन एयरक्राफ्ट, इस सब के बारे में आप समझ गए होंगे। ये डिफेंस के एग्जाम में थोड़ा जरूरी हो जाता है। और जितने लड़के एनडीए सीडीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप लोग के लिए गुड न्यूज, आपका एसएसबी इंटरव्यू के क्लासेज स्टार्ट हो गए हैं। अब दिल्ली में भी, इलाहाबाद में और इलाहाबाद प्रयागराज, नया नाम प्रयागराज उसका, जैसे गोसाको का हो गया विक्रमादित्य, वैसे प्रयागराज हो गया इलाहाबाद, देहरादून, तो हर जगह अब आपके एसएसबी के क्लासेस स्टार्ट हो गए। हमारी शुभकामनाएँ आप सारे विद्यार्थियों के साथ जो एनडीए सीडीएस में जा रहे हैं और जितने लड़के इस बार एसएसबी दे रहे हैं उन सब के लिए बड़ा हमको भी ऐसा लगता है कि जहां हम नहीं जा सके वहां हमारे विद्यार्थी जा रहे हैं। और सारे विद्यार्थियों से कहते हैं कि जब जाइए सेना में ऐसा तहलका मचाइए कि जब हम लोग बूढ़े हो जाएं तो हम कहानी आपकी बताएं, आपकी वीर गाथा सुनाएं कि हमारे बैच का विद्यार्थी था, पनडुब्बी मार के डुबा दिया, Aircraft carrier मार के डुबा दिया, हमारा डिस्ट्रॉयर उधिया दिया यहाँ पे, तो हमको भी बड़ा फक्र महसूस होगा। अपने बुढ़ौती में हम समझाएंगे सबको कि देखो हमारे बैच का था, बदमाश था, मारे थे, पीटे थे, आज देखो तहलका मचा रहा है, हमें भी बहुत खुशी होती है। और जिस भी बैच की आप तैयारी कर रहे हैं, एनसीईआरटी बहुत ज़रूरी है। चाहे आप नीट की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएससी के लिए एनसीईआरटी बहुत ज़रूरी है, खास करके सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के।
बस इस क्लास में लड़के भटक जाते हैं। तो स्टूडेंट आप लोग को समझ में नहीं आता पढ़ना क्या है। एक्चुअली क्या है ना कि वो रैंडम है, कुछ जानकारी ये सिक्स में है, कुछ सेवन में है, कोई एट में है, तो आप लिंक नहीं कर पाते हैं। इसके लिए भी अब हम लोग ने पूरी तरह से लिंक करके और जितने भी बेहतरीन फैकल्टी हैं उन सबसे मिला के इसको हम लोग तैयार किए एनसीईआरटी का, और इसको बेहतरीन ढंग से पढ़ाया जाएगा। ये आपके पीसीएस में, टीचर्स एग्जाम में, अभी बिहार टीचर एग्जाम में इतना ये काम क्वेश्चन आया था एनसीईआरटी से जिसका कोई हद नहीं। एससीईआरटी, एनसीईआरटी बहुत ज़रूरी चीज़ें होते हैं। I hope आप इसको समझेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।